हेलो एवरीवन, आज हम अपने हिमालय पर्वतीय प्रदेश से संबंधित कुछ चोटियों के बारे में बात करते हैं। उसके अलावा सबसे पहले हम बात करते हैं अपना हिमालय का प्रादेशिक विभाजन के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पहला बताया था कि जो हिमालय के प्रादेशिक विभाजन है, अपनी जो नई ग्यारहवीं क्लास की जो एनसीईआरटी किताब आई है उसके अंदर हिमालय के प्रादेशिक विभाजन को पांच भागों में बांटा गया है, जैसे कश्मीर हिमालय, उत्तराखंड हिमालय, सिक्किम हिमालय और अरुणाचल हिमालय और पूर्वी पहाड़ी और पर्वत, इन भागों में बांटा गया। इसके बारे में मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। आज जैसे कि मैंने आपको बता रही हूँ कि हिमालय का प्रादेशिक विभाजन जो नदी घाटियों के आधार पर सिडनी बुरार्ड महोदय के द्वारा किया गया है वो चार भागों में किया गया है। जैसा कि आप इस मानचित्र में देखिए, इसमें आपको चार भाग दिखाई दे रहे हैं हिमालय के: पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। तो ये चारों जो इसके भाग है, इसकी जो सीमाएं निर्धारित की गई है वो किसके द्वारा निर्धारित की गई है? नदियों के द्वारा निर्धारित की गई है। जिसमें हम बात करें कि सिंधु और सतलज नदियों के बीच में, जो सिंधु और सतलज नदी उसके बीच में आपका पंजाब हिमालय आ रहा है, सतलज और काली के बीच में कुमायूं हिमालय, काली और तिस्ता के बीच में नेपाल हिमालय और तिस्ता और ब्रह्मपुत्र के बीच में आपका आ रहा है असम हिमालय। इस प्रकार से नदी घाटियों के आधार पर सिडनी बुरार्ड महोदय ने हिमालय के प्रादेशिक विभाजन को चार भागों में बांटा है। सिंधु सतलज के बीच आपका है पंजाब हिमालय, सतलज काली के बीच कुमायूं हिमालय, काली तिस्ता के बीच नेपाल हिमालय और तिस्ता ब्रह्मपुत्र के बीच में आपका आता है असम हिमालय। इन चारों हिमालय के अंदर अगर हम सर्वोच्च चोटी की बात करें तो जो आपकी पंजाब हिमालय की सर्वोच्च चोटी है वो कौन सी है? आपकी नंगा पर्वत। नंगा पर्वत आपकी पंजाब हिमालय की सर्वोच्च चोटी है। केटू जो है आपकी वो काराकोरम श्रेणी के अंदर आती है, लेकिन आपकी वो पाक अधिकृत कश्मीर के अंदर आती है। तो पंजाब हिमालय की सर्वोच्च चोटी है नंगा पर्वत। नंदा देवी आपकी चोटी है कुमायूं हिमालय की सर्वोच्च शिखर। जो कुमायूं हिमालय है इसका सर्वोच्च शिखर है आपकी नंदा देवी। नेपाल हिमालय की सर्वोच्च चोटी की बात करें तो नेपाल हिमालय की सर्वोच्च चोटी आपकी आएगी माउंट एवरेस्ट और असम हिमालय की जो आपकी सर्वोच्च चोटी है वो आएगी आपकी नामचा बरवा। इस प्रकार से अगर हम चारों हिमालय में आने वाली सर्वोच्च चोटी की बात करें तो वो कौन सी हो गई? पंजाब हिमालय में नंगा पर्वत, कुमायूं हिमालय में आपकी नंदा देवी, नेपाल हिमालय में माउंट एवरेस्ट और असम हिमालय में आपकी नामचा बरवा। आगे हम कुछ चोटियों के बारे में बात करते हैं, जिसमें कि हम पहले जैसे सबसे पहले देखिए इसमें लिखा हुआ है कि विश्व की सर्वोच्च चोटी। आपका क्वेश्चन किसी भी प्रकार से बन सकता है। आपके जो क्वेश्चंस बनते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप, इसमें कई बार आपके क्वेश्चंस को घुमा फिरा के दे दिया जाता है। तो उस, उस क्वेश्चन को समझने के लिए हमें उसके चारों ऑप्शन को ध्यान से देखना ज़रूरी होता है। चारों ऑप्शन जब हम ध्यान से देखेंगे तब हमें ये सोचना है कि हमें अपने राइट आंसर क्या लगाना है। तो जैसे हमारा पहला ही अपना सवाल है इसमें चोटियों से संबंधित कि विश्व की सर्वोच्च चोटी या हम बात करें हिमालय की सर्वोच्च चोटी, या हम बात करें नेपाल हिमालय की सर्वोच्च चोटी, तीनों का ही आंसर क्या होगा आपका सेम होगा, जिसको हम कहेंगे माउंट एवरेस्ट। मतलब माउंट एवरेस्ट जो है ये आपकी पूरे विश्व की सर्वोच्च चोटी है, सबसे ऊंचा जो शिखर है आपका वो कौन सा है, माउंट एवरेस्ट। अगर हिमालय की बात की जाए तो हिमालय या नेपाल हिमालय की बात की जाए तो नेपाल हिमालय की भी सर्वोच्च चोटी और हिमालय की भी सर्वोच्च चोटी कौन सी है आपकी, माउंट एवरेस्ट, जिसकी आपकी जो औसत ऊंचाई है लगभग वो कितनी है दी रखी, 8848 मीटर दे रखी। कुछ कुछ किताबों में इसकी औसत ऊंचाई लगभग 8850 मीटर भी दे रखी है। आगे हम इसमें देखते हैं कि जो नेपाल हिमालय है, इसमें नेपाल हिमालय में आने वाली जो चोटी है माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट आपकी नेपाल में इसको किस नाम से जानते हैं, सागर माथा। मतलब हम माउंट एवरेस्ट को सागर माथा भी कहते हैं और दूसरा इसका नाम चोमोलुंगमा भी है। नेपाल में इसे सागर माथा कहते हैं और तिब्बती भाषा में इसको चोमोलुंगमा कहते हैं। आगे हम बात करें अपनी नेक्स्ट चोटी के बारे में, तो अगर आपकी बात की जाए भारत की सबसे ऊंची चोटी या विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी या बात की जाए पृथ्वी की दूसरी ऊंची चोटी, ठीक है, तो वो आपकी कौन सी आएगी, माउंट केटू, जिसका दूसरा नाम है गॉडविन ऑस्टिन। ये जो आपकी चोटी है ये आपके जम्मू कश्मीर राज्य में काराकोरम श्रेणी में आती है। मतलब जम्मू कश्मीर राज्य में काराकोरम श्रेणी में आने वाली आपकी चोटी है केटू, जो जिसकी आपकी लगभग ऊंचाई कितनी है, 8611 मीटर। मतलब अगर आपसे विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी पूछी जाती है या भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाती है तो आपको राइट आंसर देना है केटू गॉडविन ऑस्टिन। लेकिन लेकिन एक बात का आपको इस ध्यान रखना है कि जो आपकी केटू चोटी है ये हिमालय का पार्ट नहीं है, ठीक है, आपके काराकोरम श्रेणी के अंदर आती है, लेकिन जो मेन आपका हिमालय रीजन है जिसमें बृहत हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय आते हैं, उस हिमालय का ये भाग नहीं है, ठीक है। जो आपकी केटू जो चोटी है ये काफ़ी खतरनाक और काफ़ी बाधाओं से भरी है, जिस पे चढ़ाई बहुत ही मुश्किल है, बहुत खतरनाक है, इसीलिए इस चोटी को हम किलर पीक भी कहते हैं। इस चोटी को हम क्या कहते हैं, किलर पीक भी कहते हैं। आगे अगर हम बात करें कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी या विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, मतलब कि आपके भारत में हिमालय जो रीजन है भारत में किसमें बात की जा रही है? एक तो यहाँ पे हमने बात की थी हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, कौन सी थी? माउंट एवरेस्ट। लेकिन माउंट एवरेस्ट आपकी किस में आती है? नेपाल में आती है, ठीक है, नेपाल हिमालय में आती है। जबकि हम बात की जाए भारत में, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी आएगी? तो आपका आंसर होना चाहिए कंचनजंगा, क्योंकि जो कंचनजंगा है ये नेपाल और सिक्किम की सीमा पर स्थित है। तो आपके सिक्किम राज्य में आती है कंचनजंगा चोटी, जो भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी और विश्व की आपकी पूरी पृथ्वी की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी लगभग आपकी ऊंचाई है 8586 मीटर। और इसको नेपाल में जो आपकी कंचनजंगा है इसे नेपाल में कुंभकर्ण लंगूर भी कहते हैं, ठीक है। आगे आपकी जो चौथी चोटी है, विश्व की सबसे ऊंची चौथे नंबर की जो चोटी है ये है आपकी लोत्से, ठीक है। एवरेस्ट के दक्षिण घाटी में आ जाएगी आपकी ये लोत्से, जिसकी आपकी लगभग ऊंचाई है 8516 मीटर के लगभग। तो कई बार आपका मान लीजिए चोटियों का क्रम पूछ लिया जाए कि विश्व की सबसे ऊंची चोटियों का क्रम बताइए, ठीक है, आपके सर्वाधिक से कम से लेते हुए, तो आपके ऑप-, चार ऑप्शन दे दिए, तो उसमें भी आपको ध्यान रखना है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटियों के क्रम में पहली माउंट एवरेस्ट, दूसरी आपकी केटू, तीसरी कंचनजंगा और चौथी आपकी लोत्से। तो इन चारों चोटियों से संबंधित जो भी आपके कन्फ्यूजन्स होते हैं, ठीक है, आपकी जैसे केटू है, केटू आपके पाक अधिकृत कश्मीर में आती है। कई बार हमारी कुछ किताबों में क्या लिखा होता है, कुछ किताबों में क्या लिखा होता है, तो ये सारी चीज़ें हमें क्या कर देती है, कंफ्यूज क्रिएट कर देती है। इसलिए आप इन चारों चोटियों की जो स्थिति है वो इस मानचित्र में अच्छे से देखिए, जिससे कि आपके दिमाग में जो भी इन चोटियों से संबंधित कंफ्यूजन है वो अच्छे से आपका क्लियर हो सके। तो आपका क्वेश्चन कैसे भी बन के आए, भारत की सबसे ऊंची चोटी या भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी या हिमालय की सबसे ऊंची चोटी या विश्व की सबसे ऊंची चोटी, तो आपको ये कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए। इसीलिए मैंने आपको इसके बारे में आज अपनी, अ, सिर्फ और सिर्फ चोटियों से संबंधित बात करी है। आगे हम इसमें आगे उत्तर के विशाल मैदान की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले जो भी आपके वीडियो हैं वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा प्राप्त हो सके। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, सब्सक्राइब करते समय जो पास में एक बेल आइकन दिया हुआ है उस बेल आइकन में ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि जो आपके नए जितने भी वीडियो इस चैनल पे आएंगे वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा आपकी फ्रंट स्क्रीन पे क्लिक हो जाएंगे। अगर आप उससे इस चीज़ से संबंधित या और किसी चीज़ से भी संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं या किसी टॉपिक के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आप ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.